नमस्कार मैं हूँ अमित पालित और बुलेटिन की शुरुआत कर रहे हैं बड़ी खबर के साथ सुशान सिंग राजपूत केस से ये जुड़ी हुई है CBI सुशान की साइकलोजिकल आटोपसी करा सकती है सुशान के मताबिक CBI की CSFL लैब सुशान की साइकलोजिकल आटोपसी करेगी और साइकलोजिकल ही कहा जाए तो आटोपसी में CBI की फॉरेंसिक टीम सुशान के दिमाग का अध्यान करने जा रही है CBI सुशान की मौत के दिन से कुछ दिन पहले तक सुशान के बरताओ और रहन सहन दिनचरिया का ध्यान करेगी और इसके साथ ही CBI की टीम सुशान के लिखे नोट्स, किताब, वाटस अप मैसेज़ेस, सोशल मीडिया पर लिखे गए पोस्ट के साथ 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 सुशान के परिवार, दोस्तों करिवियों से सुशान की जो बातचीत होती थी, उसके जरीए उनकी मनोदशा के बारे में जानकारी हासिल करेगी पोस्ट मॉटम हुआ, विसरा रिपोर्ट की जाच हो गई, परिवार से लेकर दोस्तों से पूछ था चुई सुशान को जानने वाले, पहचानने वाले, सब को जाच एजिंसियों ने अपने दफ्तर में बुलाया लेकिन सुशान सिंग राजबूत की रहस्य में बहुत से परदा नहीं उठपाया इसलिए अब सी बी आई सुशान की साइकलोजिकल आटॉपसी कराने वाली है जाज एजिंसियों को उम्मीद है कि साइकलोजिकल आटॉपसी के जरिये ही सुशान की मौद की मिस्टरी सूला सकती है सूतरों के मताबिक सी बी आई की सी एफैसल लेब सुशान की साइकलोजिकल आटॉपसी करेगी आसान शब्दों में कहें तो CBI की फॉरेंसिक टीम सुशान्त के दिमाग के स्टडी करेगी CBI की जो टीम थी उन्होंने पूरा डिसाइड किया कि क्यों ना इस पूरे मामले की जो साइकलोजिकल अटॉपसी है इसका रीजन सबसे बड़ा ही है कि आखिर एक जो मृत्क का क्योंकि ये मरने के बाद ये साइकलोजिकल अटॉपसी होती है कि आखिर जो शक्स जो मरा है उसके दिमाग में आखिर चल क्या रहा था उसने क्यों ये सुसाइड के इसकी तमाम तफ्तिश जो है वो साइक्लोजिकल जो अटॉपसी है वो इसमें बहुत ज़ादा मदद करती है सबसे एहम बात इससे पहले सुरंदा पुशकर मामले में साइक्लोजिकल अटॉपसी कराई गई थी सुशाम्त के कमरे से लेकर उनके मोबाइल फोन लैप्टॉप में बंद राज को फॉरें से टीम ही खोल सकती है इस जाज के जरीए ये जाने के कोशिश होगी कि मौद से पहले सुशाम्त सिंग राजपूत की दिमाग में क्या चल रहा था और किस तरह के मानसे के स्थिती से वो गुजर रहे थे आएब आपको बताते हैं कि साइकलोजिकल अटॉपसी क्या होती है और ये कैसे कम करती है मेडिकल साइंस में इसका मतलब होता है मरने वाले की दिमाग की स्टेडी करना यानि कि मरने से पहले उसके बरताओं में क्या-क्या बदावाया इससे जानने और समझने की कोशिश होगी साइकलोजिकल अटॉपसी और लोगों का होता है जो मौत से पहले ध्रम की स्थिती में रहते हैं मामले में बार-बार जादू, टोना, टोटकी और डिप्रेशन की बात सामने आ रही है इसलिए भी साइकलोजिकल अटॉपसी से बहुत कुछ सामने आ सकता है साइकलोजिकल अटॉपसी में मरतक के इंटरनेट, फोन कॉल, इमेल, चैट और मैसेज के जरीए मांसिक स्थितिकी जानकारी जुटाए जा सकती है इस अटॉपसी टेस्ट में मौत के कुछ दिन पहले से 14 जून तक सुशान्थ के विभार और रहन सेन का ध्यान CBI करेगी सुशान्थ के परिवार, दोस्त, करीबियों और कर्मचारियों से अंत्यम वक्त में सुशान्थ के विभार के बारेמע में जानकारी हासिल की जाएगी सुशान्द के फैंस को अब इस बात का भरूसा धीरे धीरे हो रहा है कि सुशान्द केस में CBI के आने से सच सामने आएगा ये बात सच है कि इस मामले में CBI की एंट्री जरा तेरी से हुई और इस वज़े से कई सारे तर्थे नश्ट हो गए लेकिन साइकलोजिकल आटॉपसी टेस्स से बहुत कुछ बाहर आ सकता है तीसरी बार किसी मामले में CBI की CFSL की टीम साइकलोजिकल आटॉपसी करेगी इससे पहले सुननदा पशकर केस और दिली के बुराडी में हुई 11 आत्महत्याओं में साइकलोजिकल आटॉपसी हुई थी दोनों मामलों में मौत संदिक दावस्था में हुई थी और जब psychological autopsy हुई तो बुराडी में जाच एजन्सियों के सामने confusion के सारे दर्वाजे बद हो गए थे आत्महत्या की एक गुथी कुछ दिनों में सुलच गई इसलिए CBI ने अब यह जो डिसाइड किया है कि इस पूरे मामले की psychological autopsy कराई जाएगी यानि कि जो सुशान सिंग राजपूत के दिमाग में उस समय क्या चल रहा था इसकी तफ्तीश अब CBI करेगी तो CFSL की टीम यह पूरा जो psychological autopsy है वो पूरा करेगी क्या उसके दोस्तों से बात होती थी कि किस तरह की किताबे पढ़ता था यह तमाम तफ्तीश जो है वो ही psychological autopsy के अंदर होगी आखिरी रात का सच जाने में जोटी CBI को कितनी कामियाभी मिलेगी यह तभी पता लगेगा जब psychological autopsy से कुछ रहस्यों से परदा उठेगा अब इस mystery को सुलजाने के लिए CBI के forensic team सुशान के लिखे notes, किताब, whatsapp, message chat और social media पर लिखी तमाम बातों का आधियन करेगी ताकि सच सामने आ सके CBI को सुशान सिंग केस की जाश शुरू कि आज पांचवा दिन हो चुका है लेकिन अब तक केस की मुख्यारोपी रिया चक्रवर्ती से CBI ने पूछताच नहीं की है ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि आखिर का रिया और उनकी फैमिली से पूछताच कब होगी और क्यों इसमें देरी हो रही है जब से CBI ने मोर्चा संभाला है रिया विलुक्त हो गई है सोशल मीडिया पर लोग सवाल पूछ रहे हैं कि कहां है रिया वो कब सामने आएगी CBI कब उससे पूछताच करेगी तो इसका जवाब है जल्द सुशान सिंग राजपूत की संदिख्ध मौत केस में आरोपी नंबर वन रिया चकरवर्ती जल्द CBI की चांच को जवाइन करने वाली है CBI की टीम ने रिया और उसके परिवार को पूछताच का समन तो भेज दिया है लेकिन CBI ने अब तक समन रिसीव नहीं कराया है मतलब CBI पहले इस केस से जुड़े बाकी आरोपियों से तसल्ली बख्ष पूछताच कर लेना चाहती है उसके बाद ही रिया को बुलाना चाहती है ताकि रिया उसे किसी तरह गुमराह न कर सकी लेकिन CBI जांच की मांग करने वाली रिया फिलहाल सीन से पूरी तरह गायब है रिया जिस प्रिम्रोज सोसाइटी में रहती है वहाँ के सिक्यॉरिटी गार्ड का कहना है कि तकरीबन एक महीने से उन्होंने रिया चक्रवती को नहीं देखा है जबकि इसी महीने में दो बार परवरते निद्शाले के ओफिस में रिया चक्रवती पूछताश के लिए जा चुकी है रिया चक्रवती ने अब लगबग घड से निकलना पूरी तरह बंद कर दिया है अगर वो अपने सोसाइटी से निकलती भी है तो अपने परसनल गाड़ी का इस्तेमाल बिलकुल भी नहीं करती है हलाके रिया के वकेल का ये जरूर कहना है कि सीबी आए की जाश में वो पूरा साईयोग करेंगी सुत्रू के मताबिक सीबी आई ने सवालों का पोलिंदा तयार कर लिया है बस रिया को बुलानी की देरी है क्योंकि सुशांत पर काले जादू की हकिकत क्या है उनके डिप्रेशन के इलाज का सच आखिर क्या है? इन सवालों का जवाब सिर्फ और सिर्फ रिया चक्रवर्ती ही दे सकती हैं रिया के लिए cv.i के सवाल तयार है सुशानद के साथ क्या रिश्टा था? क्या सुशानद से शादी करने वाली थी रिया? सुशान्थ के परिवार से कैसे रिष्टे थे आठ जून को सुशान्थ का घर क्यों छोड़ा क्या सुशान्थ डिप्रेशन में थे आखरी बार सुशान्थ को कफोन किया सुशान्थ के खाते से पैसे कहा गए सुशान्थ की कमपनियों में क्या रोल था रिया चक्रवर्ती से पूसाच करने के लिए एक रणनीती CBI ने बेशक तयार कर ली है सम्मन इशू कर दिया है लेकिन सम्मन अभी रिसीव नहीं कराया है CBI ने जो कोटेक महिंदरा बैंक है जिस बैंक को लेकर आरोप लगाए गए कि एकाउंट में से पैसे निकाले गए वहाँ पर CBI को बेजा गया मतलब बिल्कुल साफ है CBI के सुत्रों का कि रिया चक्रवती क्योंकि उसे मेन आरोपी बनाया है सुशान सिंग राजपूत के परिवार ने उनके पिताने गंभीर आरोप लगाए हैं तो उस जिस पर आरोप लगाए है रिया चक्रवती उससे पूसाच करने से पहले जो आरोप लगे हैं उन्हें पूरी तरीके से क्रोस एक्जामिन CBI कर लेना चाती है चाहे वो बैंक मेनेजर हो चाहे वो अस्पताल के लोग हो चाहे पूस्टमाटम करने वाले डॉक्टरस हो या फिर ये वो चार लोग हो जो की उस वक्त सुशान सिंग राजपूत के घर म मौजूद थे करने वाली टीम के लिदेशक ने इंडिया टीवी को बताया कि सुशान्त की जाच रिपोर्ट निगेटिव है मतलब सुशान्त ना ड्रक्स लेते थे और नहीं स्लोप वाइजन जैसा कोई मामला बनता है जो है वो इमिजेट दियां सब्सक्राइब कर दो इस घूटन स्थे ख़गें सब्सक्राइब कर दो पर दो है तो यह प्लिया तो तो बोगें गए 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 कोवार्च गतरियां सब्सकू месте कोष थे, मैं वोलग सानधु एढ़ा है000 रूरर्च ऋठने थे, को फाल र الرम के लिए और र सानधू पहली बार सुशान्ध केस की फॉरेंसिक जांच करने वाले बता रहे हैं कि मुंबई पुलिस की और से किस तरह से जांच में देरी की गई वक्त पर ना सेंपल पहुचाया गया ना कुछ जानकारी दी गई सेंपल देडी से पहुचा, पोष्ट माटम देडी से हुआ इसलिए कुछ बातें शायद कभी पता नहीं चल सकेंगे फोरेंसिक टीम ने कहा मुंबई पुलिस की लापरवाही जाच पर भारी है महारास्षा बती है, अरु तॉकिल देड़ेंसिस लापरी ने करनाफ दो देख पर एक लियता देए उन प्रहुच काम आप तेखे है और अबिख दूबने कारता है अब चल सब्सक्राइब कर देख है यह जिएक उल्टव नहीं पोसरो हमेजिन होता है सुषान्त पिर बाद में से शुले नियम भाषी जा देखते हैं भी उन्स्रुमेंटेशनों वाले से में पाचे हैं अमलोग जब सब्लाइजा हुआ सुषान्त को बदनाम करने की जो थियोरी बुनी गई थी वो अब फेल है सुषान्त ना ड्रक्स लेते थे ना कोई नशा करते थे सुषान्त की संदिख्ध मौत में CBI ने जाज के हर एंगल और खोजबीन की हर लेंस सारे पहलों को खंगालना शुरू कर दिया है सुषान्त की रहसे में मौत से जुड़े हर सवाल का ताला खुलने वाला है सुषान्त सिंग राजपूत केस में जब से CBI ने जाज का जिम्मा समाला है तब से इस केस से जुड़े किरदारों की हवाईयां उड़ी हुई है ऐसे ही एक किरदार सिधार पिठानी से इंडिया टीवी संवादाता ने कुछ सवालों के जवाब जाने की कोशिश की इस रिपोर्ट में आप देखिए ये है सिधार्थ पिठानी सुशान सिंग का दोस्त और फ्लैट मेंट जिससे CBI ने करीब 11 घंटे पूस्ताच की और आज भी पूस्ताच के लिए बुलाया है कल की पूस्ताच के बाद सिधार्थ पिठानी जी आडियों के ओफिस से बाहर निकला तो इंडिया टीवी समबादाता ने उससे कुछ सवाल करने चाहे लेकिन सिधार्थ को जैसे साप सूं गया और इंडिया टीवी की माइक देखते ही उसके पैर में पंक लग गए प्रिया से सुषान के संबंद कैसे थे मैंने जो भी सेप्में देना था मैंने सर को सिधाय ओफिसस को सब्कोर्स आइजा रहा है कि आपने सबसे पहरे सुषान के डेट बोड़ी को दुखा तो आपने उनके लटक्तिवी को कसिर देखी थी आप प्लीज जाएए यहां से एक सवाल का जाओ प्लीज जाएए यहां से जानना चाहता है जो सुषान्थ के चाहने वाले जानना चाहते हैं उन्हीं सवाल के जवाब हम भी सिधार्थ से जानना चाहते थे लेकिन सिद्धार्थ का टका सा जवाब था नो कमेंट सुषान सिंग राजपूत की संदेख्ध मौत केस में रिया चक्रवर्ती के बाद जिस एक शक्स पर सब की निगाहे ठीकी हैं वो सिधार्थ पिठानी ही है अब रुकेंगे एक ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद जल्द वापस आते हैं